पास्ट टू डे से ज़बरदस्त हम लोग को गिरावट देखने मिल रहा है IDFC FIRST BANK में, क्योंकि देखा जाए तो स्टॉक ने ऑलमोस्ट हम लोग को सेवेंटी नाइन रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसे के पास क्लोज किया। प्रीवियसली स्टॉक हम लोग को एक रेंज में ट्रेड करते हुए दिख रहा था, जो कि एक पॉजिटिव साइन था IDFC FIRST BANK के लिए। और प्रीवियसली स्टॉक का ट्रेंड भी थोड़ा नेगेटिव था, एक रेंज बनाया जैसे लग रहा था स्टॉक बेस बना के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिखाएगा, लेकिन स्टॉक ने हम लोग को नीचे की तरफ गिरावट दिखा चुका है। तो किसी ने इन्वेस्ट कर रखा IDFC FIRST BANK में तो नीचे की तरफ एक लेवल है जो कि सेवेंटी रुपीज़ का लेवल है। तो जब तक IDFC FIRST BANK seventy rupees के ऊपर ट्रेड कर रहा है उतना पैनिक होने की जरूरत नहीं है, लेकिन जैसे स्टॉक सेवेंटी रुपीज़ के नीचे निकलेगा स्टॉक में हम लोग को थोड़ा सा और तेजी से गिरावट देखने मिल सकता है, जो कि ऑलमोस्ट स्टॉक पचास रुपये तक भी नीचे की तरफ आ सकता है। तो किसी ने IDFC FIRST BANK में इन्वेस्ट कर रखा है, स्टॉप लॉस लगाएंगे सेवेंटी रुपीज़ के पास, और कोई फ्रेश बाइंग करना चाहता है स्टॉक में तो एटी फाइव रुपीज़ का ब्रेकआउट का वेट करेगा, क्योंकि देखा जाए तो एटी फाइव रुपीज़ के पास एक रेंज बना हुआ था हम लोग का, और अगर फिर से स्टॉक बाउंस बैक दिखा के एटी फाइव रुपीज़ के ऊपर क्लोज करता है तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से स्टॉक का टारगेट निकल के आएगा, जो कि अब पहला टारगेट होगा नाइन्टी से लेकर लगभग हंड्रेड रुपीज़ तक का, और लॉन्ग टर्म के हिसाब से स्टॉक हम लोग को एक सौ पचास रुपये तक का टारगेट दिखा सकता है IDFC FIRST BANK में। तब तक के लेते हैं इस वीडियो में। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।